हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका YS STUDY POINT में। आज हम नवंबर महीने की currentaffairs करने जा रहे हैं। तो हम आज दो दिन की currentaffairs कवर करेंगे, एक नवंबर और दो नवंबर की। इसके बाद में per day regular current affair आएगी, तीन नवंबर, चार नवंबर, ऐसे करके रेगुलर currentaffairs आती रहेगी। चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बैलन डी और 23 अवार्ड किस खिलाड़ी को दिया गया? Which player has recently been has been given the Ballon d'Or 2023 award? Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Junior Neymar, Kylian Mbappe. तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number B, Lionel Messi हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतर्कता जागरूकता सप्ताह 2023 की थीम क्या है? What is the theme of vigilance awareness week 2023? भ्रष्टाचार का विरोध करें, राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। सतर्क भारत, समृद्ध भारत, स्वतंत्र भारत, 75 ईमानदारी के साथ आत्मनिर्भरता, ईमानदारी जीवन जीने का एक जीवन का एक तरीका। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, भ्रष्टाचार का विरोध करें एवं राष्ट्र के प्रति समर्पित रहें। Say no to corruption, commit to the nation. तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये कब होता है? ये हुआ है पाँच अक्टूबर, पाँच अक्टूबर वो सॉरी पच्चीस अक्टूबर से लेकर एक नवंबर तक के बीच में ये हुआ है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, मतलब और जान लेते हैं सीवीसी के बारे में जान लेते हैं। और ये केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है, ये भारत का केंद्रीय सतर्कता आयोग भारत सरकार के विभिन्न विभागों के अधिकारियों कर्मचारियों संबंधित भ्रष्टाचार नियंत्रण का सर्वोच्च संस्था है। यानी कि यह यह सुनिश्चित करता है कि किसी भी विभाग में भ्रष्टाचार ना हो। इसका गठन किसके आधार पर हुआ था? इसका गठन हुआ था संथानम समिति के आधार पर, जो कि उन्नीस सौ चौंसठ की है। और उन्नीस सौ चौंसठ में ही इस सीवीसी का स्थापना हुई थी। तो सीवीसी की स्थापना कब हुई है? केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ चौंसठ में। और फिलहाल में प्रेजेंट टाइम में जो केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं वो हैं Shri Praveen Kumar Srivastava. Next question, World Steel Association का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed vice president of World Steel Association?
ऑप्शंस हैं K V Srivastava, T V Narendran, Jyotish Rao, N C Venkat. तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number B, T V Narendran. T V Narendran को उपाध्यक्ष बना दिया गया है वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का। इसके बारे में और जान लेते हैं। जो टी वी नरेंद्रन हैं, ये भारतीय स्टील कंपनी टाटा स्टील के एमडी और सीईओ हैं। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के बारे में जान लेते हैं। ये आयरन और स्टील उद्योग के लिए अंतर्राष्ट्रीय व्यापार निकाय है। स्थापना इसकी कब हुई थी? 10 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में इसका मुख्यालय है। और ब्रुसेल्स कहाँ पर है? बेल्जियम में। Next question, British endurance championship BEC में भाग लेने वाली पहली भारतीय महिला कार रेसर कौन है? समीरा रेड्डी, विनीता जायसवाल, अनामिका कुमत, हमेरा मुश्ताक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारा option number D, Humera Mushtaq. इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलिक्स कोका नामक कोकीन के लिए नया टीका किस देश ने विकसित किया है? Brazil, America, Argentina, Bharat. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Brazil. Option number A Brazil इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट थोड़ा जान लेते हैं कोकीन क्या होता है। कोकीन एक नशीला पदार्थ होता है। कोकीन एक नशीला पदार्थ होता है और ये कोका पौधे की पत्तियों से बनाया जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम बेंजोइल मिथाइल सिगोनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने भारत का पहली सैटेलाइट आधारित गीगाबाइट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू की है? Reliance Jio, Airtel, Vi, Aircel. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A, Reliance Jio. इसने पहली बार भारत की पहली सैटेलाइट आधारित गीगाबाइट ब्रॉडबैंड सेवा शुरू की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नवंबर को मध्य प्रदेश स्थापना दिवस मनाया जाता है। मध्य प्रदेश की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ अट्ठावन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ छप्पन।
नवंबर महीने में और भी राज्यों के गठन हुआ था, मतलब जो एक नवंबर को गठन हुआ है और भी राज्यों का हुआ है, वो देख लेते हैं। तो कर्नाटक का राज्योत्सव दिवस मनाया जाता है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, मतलब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कर्नाटक का भी गठन हुआ था, तो इसीलिए राज्योत्सव दिवस के नाम से मनाया जाता है कर्नाटक स्थापना दिवस। ऐसे ही केरल राज्य स्थापना दिवस मनाया जाता है एक नवंबर को। आंध्र प्रदेश का भी जो स्थापना दिवस है वो एक नवंबर को मनाया जाता है। हरियाणा, पंजाब और हरियाणा और पंजाब दोनों ये उन्नीस सौ छियासठ में इनका निर्माण हुआ था, यानी कि इनका गठन हुआ था उन्नीस सौ छियासठ में। और छत्तीसगढ़ का जो निर्माण हुआ है यानी गठन हुआ है वो दो हज़ार में हुआ है, पर डेट सेम थी एक नवंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संत सिंगाजी का मेला किस राज्य में शुरू हुआ? In which state did the fair of Sant Singaji start recently? Chhattisgarh, Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारा option number C Madhya Pradesh. Option number C Madhya Pradesh इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर है। एक क्वेश्चन हमारा पीछे छूट, थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं, पहले संत सिंगाजी के बारे में जान लेते हैं। संत सिंगाजी मध्य प्रदेश भारत में निमाड़ के प्रसिद्ध संत हैं, यानी कि निमाड़ जगह है वहाँ के प्रसिद्ध संत हैं। संत सिंगाजी को निमाड़ का कबीर भी कहा जाता है, यानी कि क्वेश्चन में आ सकता है कि निमाड़ का कबीर किसे कहा जाता है, तो निमाड़ का कबीर संत सिंगाजी को कहा जाता है। इनकी रचना है कुछ बारहमासी, दोषबोध, सातवार, पंद्रह तिथि, शरद, नरद, देश की वाणी, उपदेश आदि इनकी रचनाएं हैं। याद रखनी है क्योंकि ये पूछी जा सकती हैं, क्योंकि ये माने हुए संत हैं। एक क्वेश्चन हमारा पीछे रह गया, इसको देख लेते हैं। अमृत वाटिका और अमृत महोत्सव स्मारक किस स्थान पर बनाया जा रहा है? At which place Amrit Vatika and Amrit Mahotsav memorial is being built? New Delhi, Gujarat, Bihar, Kerala. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा, आ, जान लेते हैं, पहले देख लेते हैं, इसके बारे में जान लेते हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री ने नई दिल्ली में अमृत वाटिका अमृत महोत्सव स्मारक का शिलान्यास किया। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने देश के युवाओं में, देश के युवाओं के लिए मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म, एक चीज़ याद रखनी है, मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया था। तो किसने शुभारंभ किया है इसका? इसका शुभारंभ किया है प्रधानमंत्री मोदी ने। इसका शुभारंभ किसने किया है? प्रधानमंत्री मोदी ने किया है मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म।
और ये किस अभियान के अंतर्गत चलाया जा रहा है? ये चलाया जा रहा है मेरी माटी मेरा देश अभियान के अंतर्गत। ये मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म और ये अमृत वाटिका, अमृत महोत्सव किसके अंतर्गत बनाया गया है? मेरी माटी मेरा देश के अभियान के अंतर्गत। इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 9 अगस्त 2023 को। 9 अगस्त 2023 को इसकी शुरुआत हुई और 31 अक्टूबर 2023 को इसकी समाप्ति हुई है। तो इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। आते हैं अपने नेक्स्ट दसवें क्वेश्चन पर। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने गाजा प्रस्ताव को मंजूरी दी है, मंजूरी दी। यह प्रस्ताव किस देश के, किस देश ने तैयार किया था? यानी कि इस प्रस्ताव को कौन लेकर आया था? इजराइल, फिलिस्तीन, जॉर्डन, ईरान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C, Jordan. Jordan इस प्रस्ताव को लेकर आया और जिसको संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मंजूरी दी है। ये गाजा कहाँ पर है? ये गाजा है जो इजराइल है, इजराइल में जहाँ पर आ, जो फ़िलिस्तीनी रह रहती हैं उस जगह का नाम गाजा है। और गाजा में एक टेररिस्ट टेररिस्ट ग्रुप है जो एग्जिस्ट करता है हमास। वहाँ के लिए जो सप्लाई है, फूड की सप्लाई वगैरह है, यानी कि गाजा पट्टी में जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए जो खाने वगैरह की सुविधाएँ हैं, बिजली की आपूर्ति वगैरह सब कट कर दी है इसराइल ने। इसीलिए जॉर्डन चाहता है कि ये चीज़ें जो पाबंदियाँ लगाई हैं वो हटाई जाएँ। इसलिए एक प्रस्ताव लेके आया गया है संयुक्त राष्ट्र में, जिसको कि संयुक्त राष्ट्र ने मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Akhaura Agartala cross border rail संपर्क परियोजना भारत और किस देश के मध्य शुरू की गई है? बांग्लादेश, म्यांमार, चीन, भूटान। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बांग्लादेश। इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश के अंतर्गत अंदर तीन योजनाएँ यानी तीन प्रोजेक्ट्स बनाए चलाए जाएंगे जो कि भारत की सहायता से शुरू किए जाएंगे। इसमें पहला है Akhaura Agartala cross border rail संपर्क, दूसरा है खुलना मोगला बंदरगाह रेल लाइन, तीसरा है मैत्री सुपर थर्मल बिजली संयंत्र की इकाई दूसरी। तो ये तीन परियोजनाएं हैं जो कि भारत की सहायता से बांग्लादेश में चलाई जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला शहर कौन सा है जिसे यूनेस्को ने सिटी ऑफ लिटरेचर के नाम रूप से मान्यता दी है? मेहर, रायपुर, कोझिकोड, खंडवा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number C, Kozhikode. Kozhikode को सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी है। जैसे जयपुर को पिंक सिटी कहते हैं, ऐसे ही यहाँ को अब कहा जाएगा सिटी ऑफ लिटरेचर।
नेक्स्ट, इसके साथ साथ इसके साथ ही यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर जो है उसको सिटी ऑफ म्यूजिक का नाम दिया है। सिटी ऑफ म्यूजिक कौन सा हो गया है? मध्य प्रदेश का Gwalior, city of music. Gwalior शहर संगीत सम्राट तानसेन की जन्मस्थली है, यानी कि जो तानसेन थे अकबर के समय में जो गायक गायक थे, संगीतकार थे, वह उनकी जन्मस्थली है ग्वालियर। तानसेन ने ध्रुपद गायन शैली के लिए जाना जाता है। तो तानसेन को कौन सी गायन शैली के लिए जाना जाता है? ध्रुपद गायन शैली के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय ने wild life photographer of the year 2023 का पुरस्कार जीता है? ऐश्वर्या श्रीधर, रथिका रामासासी, विहान ताल्य विकास, गौरी गिल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा विहान ताल्य विकास। विहान ताल्य विकास ने wild life photographer of the year 2023 का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के जलवायु परिवर्तन विशेषज्ञ प्रोफेसर सलीमुल हक का निधन हुआ है? बांग्लादेश, ईरान, भारत, केन्या। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए। जो विशेषज्ञ प्रोफेसर थे जलवायु परिवर्तन के सलीमुल हक, वो कहाँ का थे? कहाँ के थे? वो थे बांग्लादेश के। Next question, British Academy Booker Prize 2023 किसे प्रदान किया गया? जो ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज है वो किसको प्रदान किया गया? नंदिनी दास, कविता सैनी, शिवशंकरी, अनीता देसाई। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है अनीता देसाई। अनीता देसाई को ब्रिटिश एकेडमी बुकर प्राइज मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन सा विश्वविद्यालय अपना खुद का S S A M U satellite launch करेगी? Aligarh Muslim University, Banaras Hindu University, Jawahar Nehru Jawahar Nehru Jawaharlal Nehru विद्या विश्वविद्यालय, कोलकाता विश्वविद्यालय। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Aligarh Muslim University. Aligarh Muslim University इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर ए एम यू लिखा हुआ है, A M U, A M U लिखा दिख रहा होगा। तो ए एम यू का मतलब क्या है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। और यहाँ पर एस एस का मतलब है सर सैयद अहमद खान, जिन्होंने ए एम यू की स्थापना की थी।
इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत बनने वाले उपग्रह का नाम अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक सर सैयद अहमद खान के नाम पर रखा गया है। प्रोजेक्ट का उद्देश्य सैटेलाइट का उपयोग कर भारत के सबसे गरीब जिलों में आर्थिक विकास का अध्ययन करना है। तो इस क्वेश्चन के राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ए एम यू यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला ए आई सेफ्टी 2023 समिट का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? यानी कि जो ए आई सेफ्टी समिट है, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? भारत, फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D, Britain. Britain में ए आई सेफ्टी समिट किया जा रहा है, जिससे कि हम ए आई से का जो जोखिम आएगा, मतलब आगे फ्यूचर में जो ए आई से रहने वाला खतरा है उससे हम कैसे बचा जाएगा, उससे हम कैसे बच सकते हैं, इसके बारे में डिस्कशन होगा इस समिट में। दुनिया की पहली passenger carrying flying taxi EHang E H two two one six S को किस देश ने मंजूरी दी है? जापान, चीन, अमेरिका, इजराइल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चीन। तो चीन की जो EHang E H two one six S जो फ्लाइंग टैक्सी है उसको मंजूरी दे दी गई है चीन के द्वारा। Next question, FIFA world cup 2034 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? Saudi Arab, Australia, France, America. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Saudi Arab. इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। 2034 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वो कहाँ पर होगा? सऊदी अरेबिया में। ऐसे ही 2026 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा वो कहाँ होगा? वो होगा नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका के कॉन्टिनेंट के सारे जो देश हैं उनमें होगा, यानी कि उसमें आता कौन सा है? यूनाइटेड स्टेट्स आता है, मैक्सिको आता है, कनाडा आता है। तो पूरे नॉर्थ अमेरिका में क्या होगा? फीफा 2026 वर्ल्ड कप होगा। विश्व कप यानी कि फीफा विश्व कप 2030 कहाँ पर होगा? वो दक्षिण अमेरिका के कुछ देश हैं, मोरक्को, पुर्तगाल, स्पेन, सॉरी और ये यूरोप का ही स्पेन, उरुग्वे, अर्जेंटीना, पराग्वे, इन वाले देशों में होगा 2030 का FIFA world cup. Next question और ये लास्ट क्वेश्चन है अपना, हाल ही में रोड एक्सीडेंट्स इन इंडिया 2022 रिपोर्ट किसने जारी की? Ministry of road transport and highways, NITI Aayog, ministry of finance, ministry of port shipping and waterways. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number A, ministry of road transport and highways, यानी कि सड़क परिवहन मंत्रालय के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। तो स्टूडेंट्स, आज के हमारे क्वेश्चन ख़त्म होते हैं। अगर वीडियो यूजफुल लगा हो तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।